नमस्कार दर्शक मित्रों, Jdskitchen Channel में आप सभी स्नेही जनों का हार्दिक स्वागत करता हूँ, अभिवादन करता हूँ। देवियों और सज्जनों, आज हम बहुत ही कम तेल से टेस्टी नाश्ता बनाएंगे। आज हम टोस्ट सैंडविच बनाएंगे, मगर इस आसानी से बनने वाली टोस्ट सैंडविच में हम ब्रेड का इस्तेमाल नहीं करेंगे। सूजी से बनने वाली ये crispy masala toast sandwich एक बार बनाकर देखिए, आपके खाने की तारीफ ज़रूर होगी। ये है Rawa toast sandwich में लगने वाली सामग्री। करीब 400 ग्राम आलू लिए हैं, जिसको हमने स्टीम कुक कर लिया है। एक चौथाई कप हरे मटर लेंगे और एक गाजर लेंगे, जिसको हम ग्रेट कर लेंगे और गैस को ऑन करेंगे। इस पैन में हम डालेंगे करीब आधा टेबलस्पून पीनट ऑयल। तेल गरम होने पर उसमें डालेंगे आधा टीस्पून हींग और उसके साथ-साथ ये एक चौथाई कप हरे मटर, जिसको हमने हल्का सा ग्राइंड कर लिया है, मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे। एक गाजर को ग्रेट करके रखा था, उसे डालेंगे और डालेंगे बारीक कटा हुआ आधा कैप्सिकम। फिर से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे। इसको हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे, ओवर कुक नहीं करेंगे, हल्का सा क्रंच बनाए रखेंगे। स्वादानुसार नमक डालेंगे, सॉल्ट टू टेस्ट। एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर डालकर मिला लेंगे। ये है दो टीस्पून धनिए पुदीने की स्पाइसी चटनी, जिसमें हरा धनिया, पुदीना, हरी मिर्च, अदरक, काला नमक और लेमन जूस डालकर बनाई है। आपका खाना कलरफुल होना चाहिए, ज़्यादा कलर ज़्यादा हेल्थ। गैस को बंद करेंगे और ऐड करेंगे आधा teaspoon black pepper powder. Flavour के लिए आधा टीस्पून गरम मसाला डालेंगे और मिला लेंगे। ये है आधा टीस्पून आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर की खटास को बैलेंस करने के लिए एक टीस्पून शक्कर डालेंगे। अब आखिर में 400 ग्राम आलू को हाथों से मैश करके डालेंगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे। हमारा चटपटा और टेस्टी स्टफिंग तैयार है।
इस स्टफिंग को हम चख लेंगे, टेस्ट कर लेंगे। इसको हम ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। अब एक कढ़ाई में डालेंगे डेढ़ कप सूजी, यानी कि रवा या सेमोलिना। ये बारीक सूजी है, डेढ़ कप। अब इस सूजी को हम मध्यम आंच पर भुनेंगे। हल्का सा कलर बदलने तक भुनेंगे। सिर्फ दो तीन मिनट ही लगेंगे। हमारा रवा भुन चुका है, रोस्ट हो चुका है। उसे हमने बाउल में ट्रांसफ़र करके ठंडा कर लिया है। दो टेबलस्पून दही डालेंगे, जो ज़्यादा खट्टा नहीं है। आधा टेबलस्पून नमक डालेंगे। आप अपने स्वाद के हिसाब से नमक को ऐड करें। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर एक गाढ़ा सा बैटर तैयार करेंगे। एक साथ में पानी नहीं डालना है। पानी को ऐड करते जाएंगे और मिलाते जाएंगे। अब इस बैटर को हम कवर करेंगे और 15-20 मिनट के लिए साइड में रख देंगे। और 15-20 मिनट के बाद हमारी प्यासी सूजी पानी पीकर मोटी हो गई है, तरोताज़ा हो गई है। बैटर थोड़ा गाढ़ा है, थोड़ा सा पानी ऐड करना पड़ेगा। देखिए, हमारे बैटर की कंसिस्टेंसी इतनी गाढ़ी होनी चाहिए। हमें ऐसी ही कंसिस्टेंसी चाहिए। अब आखिर में ऐड करेंगे एक चौथाई teaspoon baking soda. Baking soda को डालकर अच्छी तरह से मिला लेंगे, अच्छी तरह से फेंटेंगे। अगर आप इस बैटर में थोड़ा सा ऑयल, हींग, सरसों, बारीक कटा हुआ प्याज और करी पत्ता डालकर तड़का लगाएंगे तो और मज़ा आएगा। गैस को ऑन करेंगे और इस टोस्टर को हम ऑयल से ग्रीस करेंगे। अगर आप मक्खन लगाएंगे तो और भी अच्छा। टोस्टर गर्म होने के बाद उसमें सूजी का बैटर डालेंगे। अब इस बैटर के ऊपर रखेंगे ये स्टफिंग की टिक्की जो हमने बनाकर रखी थी। हल्का सा प्रेस करेंगे। जो जगह खाली है वहाँ भी बैटर डालेंगे।
और थोड़ा सा इंतज़ार करने के बाद बेटर को डालकर टिक्की को अच्छी तरह से कवर करेंगे। थोड़ा सा ऑयल डालकर टोस्टर को बंद करेंगे और धीमी आंच पर पकाएंगे। करीब छः सात मिनट लगेंगे, मगर बीच-बीच में पलटते रहेंगे, चेक करते रहेंगे। देखिए, हल्का सा कलर आने की शुरुआत हो चुकी है, मगर हमें गोल्डन ब्राउन कलर चाहिए। आंच को धीमी ही रखेंगे। पलटकर दूसरी ओर भी दिखाता हूँ। मुझे थोड़ा डार्क कलर चाहिए। देखिए, ये कलर और टेक्सचर परफेक्ट है। इसे देखकर आपको यकीन ही नहीं होगा कि ये ब्रेड से नहीं बना है। crispy और crunchy Rawa masala toast sandwich तैयार है, जो बाहर से crispy है और टेस्टी स्टफिंग से भरपूर है। आइए आपको काट कर दिखाता हूँ। इस टोस्ट सैंडविच को आप गर्मा-गर्म हरी चटनी और टोमेटो सॉस के साथ सर्व करें। देवियों और सज्जनों, इस लॉकडाउन में बाहर का स्ट्रीट फूड खाने का मन करे तो मज़ेदार crispy masala toast sandwich ज़रूर ट्राई करें और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर करें। आप स्वस्थ रहे, मस्त रहे, तंदुरुस्त रहे। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार।